हेले दोस्तों जैसीरी राम हमप्ति बिलोक में आपका स्वागत है स्वागत है दोस्तों आज बनाएंगे यह राइघ के पत्ते का सा गई कि दो तरे का इसको बनाएंगे मस्रूम केंदर connect कि दोस्तों इसी तरीके से सारा बारिक-बारिक काटना पहले काट लेते हैं फिराफ से मिलते दोस्तों कि दोस्तों जाद से जाद से सपोर्ट कीजिए हमें दोस्तों और बच्चे भी दोस्तों दस बार आजार कमाते दोस्तों अब पती तो है नहीं मेरा अब दोस्तों यह बच्चे अपनी बीवी बच्चे भी देखेंगे मेरा इतोड़ना देखेंगे दोस्तों तो इसलिए मैं क अपनी मैनस से कमाना चाहती हूं कि मेरे लिए थोड़ा बहुत कुछ कमा लूँ मैं भी अधोस्तों मेरे वीडियो के लाइक करते रहने करो ज्यादा से ज्यादा दोस्तों मेन राइका साथ काट ली अभी काटते मस्रूम कि अधा दोस्तों मैंने साग भी काट ली अर धो भी ली इसको सई से अब मस्रूम भी काट ली से भी दोली अब कडाई मैंने रख दी कडाई गरम हो रही है इसमें डाल देते तेल दोस्तों डाल देते लासन तेल गरम हो रहा है इसमें डाल देते प्याज हरी मिर्ची डाल देते दोस्तों मैं इसमें चार हरी मिर्ची ली ती में चार हरी मिर्ची ली थी एक प्याज ली थी छोटा सा मैंने इसमें डाल रहीं आदी चम्माच हल्टी पोड़ा और आदी चम्माच धन्य पोड़ा और आदी चम्माच थोड़ी लाली मिर्ची पोड़ा रादी चमाच नमोग इसमें डाल रहे हींग थोड़ा से डालेंगे पानी दोस्तों इसके टमाटर के चिलिके नी डालती में कभी भी क्योंकि फिर चिलिके आते हैं सबजी के अंदर तो अच्छे नहीं लगते हैं और जल्दी पकते भी नहीं है छिलिके की बढ़ाना चाहिए सबजी के तो मैंने लीती दो टमाटर अब धाल देते हैं मसाले में थोड़ा सा पानी वह डाल देए दोस्तों जो मसाला सही भूंद जाए हमारा दोस्तों हमारा मसाला भूंद गया अब इसमें डाल देए साग अब हम मसाला तेज खाते चट पता इसलिए ज्यादा गेरते हैं मुर्की मसाला दोस्तों यह वाला साग हम पहली दपे खा रहे हैं कभी खाए नहीं है देखे भी नहीं पहली दपे बना दी महीं है वजार में मिल गया था इसलिए लिए अब दाल रीस के अदर मसरूम थोड़ा मैंने पकाली पहले साग को ताकि कच्छा पन मारें दोस्तों हमारे सब्जी बन के तयार हो गई अब दाल लेते हैं टिकेंगे दोस्तों हमारे राई के पत्ते का साग और मश्रूम की अलग से नई एक रेसिपी तयार किये दोस्तों और दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी है हमारी नई रेसिपी की वीडियो और दोस्तों अच्छी लगी हो तो हमें लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेट कीजिए और दोस्तों चैनल पर नई हो तो प्लीज सस्क्राइब कीजिए मिलते ऐसी नही रेसिपी के साथ जब तक के लिए दोस्तों बाई बाई